नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको पशुओं में होने वाली एक गंभीर बीमारी जिसे अफारा बोला जाता है, इसमें पशु के पेट में गैस बनती है और उसका पेट फूल जाता है। अफारा रोग पशुओं में आमतौर पर अचानक होने वाली एक बीमारी है। यदि इसका समय से रोकथाम ना किया जाए तो इससे पशु की मृत्यु ही हो जाती है। यदि आप पशुपालक हैं तो यह वीडियो पूरी देखें। दोस्तों, यह रोग पशुओं में ज़्यादा खाने या दूषित खाने के कारण होता है। इस रोग में पशु के पेट में acidity, ammonia, carbon dioxide, methane जैसी दूषित गैसें बन जाती हैं। इस गैस का दबाव छाती पर पड़ता है और पशु को सांस लेने में तकलीफ़ होती है। इससे पशु बेचैन होकर बैठ जाता है या एक साइड लेट जाता है और पैर पटकने लगता है। अगर इस अवस्था में तुरंत इलाज नहीं किया जाए तो पशु कुछ घंटों में मर भी जाता है। किसान भाइयों, सबसे पहले हम आपको अफारा रोग के जो प्रमुख लक्षण होते हैं वह बताते हैं। इसमें पशु को सांस लेने में कठिनाई होती है और वह जुगाली करना बंद कर देता है। पशु का पेट बाएँ ओर अधिक फूल जाता है और उसका खाना पीना वह बंद कर देता है और वह ज़मीन पर लेटकर पाँव पटकने लगता है। पशु के फूले हुए पेट पर धीरे धीरे देने से ढोल जैसी डम डम की आवाज़ आती है। दोस्तों, यह उसके लक्षण हैं और मैं आपको कुछ कारण भी बताऊँगा जिससे अफारा की समस्या आती है। यदि खाने में हम अचानक बदलाव कर देते हैं उसके तो इससे भी अफारा होने की चांस बढ़ जाते हैं। और यदि वह ज़्यादा मात्रा में हरा चारा या फिर सूखा चारा या दाना खा ले तो इससे भी अफारा होने की संभावना बढ़ जाती है। किसान भाइयों, या फिर चारे या भूसे के साथ वह छोटे छोटे कीड़े मकोड़े या फिर जहरीले जानवर छोटे छोटे खा ले या फिर दूषित पानी पी ले तो इससे भी अफारा होने की संभावना बढ़ जाती है। यदि हरा चारा बरसीम को खेत से काट कर हम पशु को सीधा खिला दें तो इससे भी अफारा हो जाता है। और यदि पशु नया भूसा अधिक मात्रा में खा लेता है या फिर गेहूँ, मक्का या और कोई अनाज अधिक मात्रा में खा लेता है तो इससे भी अफारा हो जाता है। किसान भाइयों, यह प्रमुख कारण थे जिनसे अफारा रोग के होने के खतरा बढ़ जाता है। और हम आपको कुछ सुझाव भी देंगे जिससे आफारा रोग से बचाव किया जा सके। यदि हम चारा, भूसा आदि खिलाने से पहले अपने पशु को पानी पिलाएँ तो इससे भी आफारा रोग के होने की संभावना कम हो जाती है। और यदि हम अपने पशुओं को प्रतिदिन खुले में चरने दें और उसे दूषित चारा, दाना या दूषित पानी ना दें तो इससे भी आफारा काफ़ी हद तक कम होता है। किसान भाइयों, हरा चारा जैसे बरसीम, ज्वार, रिचका, बाजरा काटने के बाद कुछ समय हम पड़ा रहने दें और उसके बाद खिलाएँ तो इससे भी आफारा रोग के होने के चांस कम हो जाते हैं। और हम पशु को लगातार भोजन ना दें, कम से कम आध घंटे के अंतराल पर उसे भोजन दें तो इससे भी आफारा रोग कम होता है। और हम हरा चारा जब वह फ़सल उसकी हरे चारे की पक जाए, उसके बाद वह काट के खिलाएँ। और हम अपने पशुओं को खान पान में अचानक परिवर्तन ना करें। यदि हम उसके खान पान में कोई नई चीज़ मिलाते हैं तो उसको हम धीरे धीरे मिलाएँ उससे, इससे भी हम अपने पशुओं में होने वाली बीमारी गैस बनना, आफारा बोलते हैं जिसे, इसकी रोकथाम की जा सकती है। किसान भाइयों, अब हम आपको बताएँगे कि यदि आपके पशु को यह समस्या हो जाती है, उसके पेट फूल जाता है और गैस बनने लगती है तो उस पर हम प्राथमिक उपचार कैसे करें। दोस्तों, पशुओं में आफारा एक जानलेवा बीमारी होती है। जहाँ तक हो सके जल्दी से जल्दी पशु चिकित्सक को बताना सबसे बेहतर रहता है। लेकिन यदि चिकित्सक के आने में ज़्यादा समय लगता हो तो आप पशु को प्राथमिक उपचार के लिए बता, मेरे द्वारा बताए जाने वाले उपचार से कोई भी उपचार करके पशु को बचा सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहला है कि कि जब आपके पशु को गैस बने तो उसे आप बैठने ना दें, उसे टहलाते रहें। यदि वह दौड़े तो उसे दौड़ाएँ। और दूसरा उपचार है कि उसे एक लीटर छाछ में पचास ग्राम हींग और बीस ग्राम काला नमक मिलाकर उसे पिलाएँ। इससे भी आफारा की समस्या से निजात मिलता है। और उसे सरसों या अलसी या तिल के आधा लीटर तेल में तारपीन का पचास साठ मिलीलीटर तेल मिलाकर पिलाएँ तो इससे भी उसके पेट में बनी हुई गैस बाहर निकलती है। और यदि हम उसे घासलेट, जिसे मिट्टी का तेल बोलते हैं, उसे सूती कपड़े में भिगोकर उसे सुंघाएँ तो यह भी उसके आफारा रोग में कम करने में मदद करता है। यदि हम आधा लीटर गुनगुने पानी में पंद्रह ग्राम हींग घोलकर उसे नाल द्वारा पिलाएँ तो इससे भी उसे आफारा रोग में आराम मिलता है। और यदि जब यह गंभीर आफारा हो जाए, यानी आपका पशु पैर पटकने लगे और आँख निकालने लगे तो पतली सुई द्वारा पेट की गैस बाहर निकालें। यह कार्य आप सावधानी पूर्वक करना चाहिए। यदि आपको इसकी पूरी जानकारी हो तब ही आप यह कार्य करें। किसान भाइयों, हम आपको कुछ दवाइयाँ भी बता रहे हैं जिसके द्वारा आप अपने पशुओं में गैस बनने की समस्या से निजात पा सकते हैं। पहली दवाई है एफड्रोन। यह बड़े पशुओं को जैसे बैल, भैंस आदि को एक लीटर गुनगुने पानी में पचास ग्राम मिलाकर नाल द्वारा दिया जाता है। इससे पशु के अफारे में जल्द ही आराम मिलता है। और दूसरी दवाई का नाम है गार्लिल। यह पाचन क्रिया में गड़बड़ी होने पर लाभदायक है। इसे 10 ग्राम की मात्रा में मुँह के द्वारा देना चाहिए। और तीसरी दवाई का नाम है टिम्पोल। यह भी एक आयुर्वेदिक दवाई है। इसे 25 से 80 ग्राम गुनगुने पानी या लिनसीड तेल के साथ दिन में दो बार देना चाहिए। इससे भी पशु को अफारे की समस्या से निजात मिलता है। दोस्तों, यह वीडियो पशुपालकों के लिए बहुत ही आवश्यक है, इसलिए आप इसे अपने पशुपालक, किसानों तथा मित्रों से अधिक से अधिक शेयर करें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।